दोस्तों, आप सभी के फ़ोन पे आपको कॉल तो ज़रूर से आता होगा, ठीक है? आपके फ़ोन पे चाहे आपके घर वाले आपको कॉल करते होंगे या फिर आपके दोस्त आपको कॉल करते होंगे या फिर आपकी गर्लफ्रेंड का, बॉयफ्रेंड का आपको कॉल आता होगा। अगर आपके फ़ोन पे कॉल आता है ना तो उस कॉल को उठाने के लिए आप सभी को अपने फ़ोन को टच करना पड़ता है। जब भी आप कॉल को उठाना चाहते हैं तो उस कॉल को आपको टच करना पड़ता है उठाने के लिए, ठीक है? या फिर आप कॉल को कट करना चाहते हैं तो भी आपको अपने फ़ोन को मतलब टच करना पड़ता है। तो इस वीडियो के अंदर आज मैं आप सभी को आपके फ़ोन में एक ऐसी सेटिंग सिखाऊँगा, जिस सेटिंग को करने के बाद से जब भी आपके फ़ोन पे किसी का भी कॉल आएगा तो उस कॉल को उठाने के लिए आप सभी को अपने फ़ोन को बिल्कुल भी टच नहीं करना। आप बोल के मतलब उस कॉल को उठा भी सकते हैं, उस कॉल को कट भी कर सकते हैं। तो नो। तो आप सभी ने देखा जैसे ही मेरे फ़ोन पे कॉल आया और जैसे ही मैंने अपने फ़ोन में हेलो बोला ना तो वो जो कॉल है अपने आप उठ गया, ठीक है? मुझे अपने फ़ोन को बिल्कुल भी टच नहीं करना पड़ा। इसी प्रकार से जैसे ही मेरे फ़ोन पे दोबारा कॉल आया और उस कॉल को कट करने के लिए जैसे ही मैंने नो बोला ना तो वो जो कॉल है अपने आप कट गया। तो इस प्रकार से अगर आप भी अपने फ़ोन में सेटिंग करना चाहते हैं, आप भी अपने फ़ोन में बोल के किसी भी कॉल को उठाना चाहते हैं या फिर किसी भी कॉल को कट करना चाहते हैं ना, यानी आप अपने फ़ोन को बिल्कुल भी टच नहीं करना चाहते कॉल उठाने के लिए या फिर कॉल कट करने के लिए, तो चलिए अब मैं आपको बता देता हूं कि कैसे ये जो सेटिंग है, ये जो ट्रिक है, आप भी अपने फ़ोन में कर सकते हैं। तो चलिए मैं आपको बता देता हूं कि आप सभी को अपने फ़ोन में किसी भी कॉल को उठाने के लिए या फिर किसी भी कॉल को कट करने के लिए कैसे आप बोल के मतलब कॉल को उठा सकते हैं, कट कर सकते हैं, ठीक है। तो ये जो सेटिंग है, सेटिंग को अपने फ़ोन में करने के लिए आप सभी को ये वाली एप्लीकेशन को अपने फ़ोन में डाउनलोड कर लेना, ठीक है। लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में सबसे ऊपर मिल जाएगा, तो लिंक के ऊपर क्लिक करके आपको एप्लीकेशन अपने फ़ोन में डाउनलोड करके ओपन कर लेना है। अब जैसे ही आप एप्लीकेशन को अपने फ़ोन में ओपन करेंगे ना, तो यहाँ पर आप सभी के सामने इस तरीके से एप्लीकेशन ओपन हो जाएगी, जहां पर आपको नीचे नेक्स्ट के ऊपर क्लिक कर देना है। इस तरीके से आपको नेक्स्ट कर देना है। इसके बाद आपको स्टार्ट करना है और स्टार्ट करने के बाद आप सभी के सामने ये परमिशन आ जाएंगे, ठीक है। इसके ऊपर आप सभी को स्टार्ट के ऊपर क्लिक करना है। अब इसके ऊपर जैसे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप सभी के सामने डिस्प्ले ओवर अदर ऐप का ऑप्शन आ जाएगा, इसको आप सभी को ऑन कर देना है। इसके बाद आप सभी को बैक चले जाना है, फिर आप सभी के सामने परमिशन आएगा, यहाँ पर आपको अलाउ अलाउ कर देना है। इसके बाद आप सभी के सामने यहाँ पर ओके कर देना, ठीक है। अब जैसे ही आप ओके करेंगे तो यहाँ पर आप सभी के सामने आ जाएगा कि अगर कॉल को उठाना चाहते हैं, आंसर करना चाहते हैं तो आपको हेलो बोलना है, अगर आप मतलब काटना चाहते हैं तो यहाँ पर आपको नो बोलना है, और अगर आप अपने फोन को स्पीकर में डालना चाहते हैं तो यहाँ पर आपको यस बोलना है, और ऑटो रिप्लाई करना चाहते हैं तो एसएमएस करना है, साइलेंट करने के लिए साइलेंट बोलना है, और ब्लॉक करने के लिए ब्लॉक बोल देना, ठीक है। तो इस तरीके से ये सेटिंग करके आप अपने फोन में अपने फोन को बिना टच किए हुए बोल के आप कॉल को उठा भी सकते हैं और कॉल को कट भी कर सकते हैं।